अब एक जल्दी से एक चीज समझ लेते हैं, डिफरेंस क्या है इन दोनों के बीच में। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। domestic business, मैं हाईलाइटर यूज करूंगा यहाँ पे। चलो, domestic business क्या है? तुम अपनी domestic बाउंड्रीज में रह करके ही बिजनेस कर रहे हो तो domestic है, बिल्कुल सही बात है। international business क्या है? जब तुम अपने बिजनेस को एक या दो या दो से ज्यादा कंट्रीज में लेकर के जा रहे हो तो उसे क्या बोलेंगे? international business. ओके जी। स्केल, जनरली जो domestic business होगा उसका scale in comparison international business के छोटा ही होगा। मैं ये नहीं कह रहा कि domestic business छोटा ही होगा, आप जिस भी एरिया में रहते हैं आपके एरिया में आसपास आपको कुछ शॉपकीपर दिखते होंगे जो भाई डोमेस्टिकली ही काम कर रहे हैं, लेकिन भाई उनका गल्ला एक एक दिन का पता नहीं कितने लाख रुपए का है, ठीक है। तो जरूरी नहीं है कि domestic business तो छोटा ही होगा, लेकिन कंपेरेटिवली तो छोटा ही होगा ना, क्योंकि international business मैंने अभी आपको समझाया, international business तभी पॉसिबल है जब आपके पास अच्छी कैपिटल हो, इतना बड़ा विजन हो कि दूसरे देश में जा करके एक्सप्लोर करके आप पूरा सेटअप लगा सकते हैं, राइट, ठीक है। बिजनेस एनवायरनमेंट, वो कह रहा है कि बिजनेस एनवायरनमेंट, ये टॉपिक आप लोगों ने ट्वेल्थ के बिजनेस में पढ़ा होगा, चलो मैं फिर भी एक बार रिकॉल करा देता हूँ बिजनेस एनवायरनमेंट क्या होता है स्टूडेंट। तो हमारे जो बिजनेस होते हैं, जो भी हम बिजनेस ओन करते हैं, बिजनेस एनवायरनमेंट, हमारे बिजनेस को दो फैक्टर अफेक्ट करते हैं, एक एक्सटर्नल, बाहर के जो भी फैक्टर्स है वो इफेक्ट करते हैं, एक होते हैं इंटरनल। पहले इंटरनल की बात कर लूं। इंटरनल फैक्टर हो गए आपकी कंपनी की मैनेजमेंट, आपकी कंपनी की लेबर, आपकी कंपनी की पॉलिसी, आपके रूल्स, ये आपके इंटरनल मैटर है। भाई ये इंटरनल मैटर पे किसका कंट्रोल है? तुम्हारा कंट्रोल है। तुम्हारा लेबर तुम्हारे हाथ से जा रहा है तो तुम देखो, तुम्हारी मशीन खराब है तो तुम देखो, तुम्हारी पॉलिसी खराब है तुम देखो। तो इंटरनल मैटर वो मैटर होते हैं जो कि कंट्रोलेबल होते हैं, ठीक है। इसीलिए इनको बिजनेस नहीं पढ़ाता। वो क्या, इनको मैं क्या पढ़ाऊंगा, ये तो तुम प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट पढ़ो, तुम समझ जाओगे कि कैसे तुम्हें अपना धंधा चलाना है। लेकिन कौन से ऐसे मैटर है जिनको तुम्हें ध्यान देना है, तुम कंट्रोल नहीं कर सकते, तुम केवल उनका ध्यान रख के अपने एक्शन को चेंज कर सकते हो। वो होते हैं वो सारे मैटर जो आपके बिजनेस के बाहर से, क्योंकि उन पे तुम्हारा कंट्रोल नहीं है, उन वो बाहर वालों की वजह से होते हैं। और इनको पढ़ाने के लिए मैं सिंपली बोलता हूं, सोते हो ना, याद रखते हो तो जाग जाओ, ठीक है। एक्सटर्नल मैटर को समझने के लिए तुम्हें जागने की जरूरत है, सोने की जरूरत नहीं है, क्योंकि जो सोएगा वो खोएगा। अब सोएगा मतलब S L E P T, क्या है ये? Social matters, legal matter, economic matter पॉलिटिकल मैटर और टेक्नोलॉजिकल। बारहवीं कक्षा को याद कर लो, याद आ जाएगा। सोशल मैटर कितने कंट्री में लोग पढ़े लिखे हैं, कितने ना समझ है वो। लीगल का मतलब है कंट्री किस चीज को बैन कर रही है, क्या प्रोहिबिटेड कर रही है, क्या मैंडेटरी कर रही है। इकोनॉमिक मतलब repo rate, bank rate, inflation. Political मतलब कौन सी पॉलिटिकल पार्टी जीतेगी हारेगी। टेक्नोलॉजिकल मतलब किस तरह की नई टेक्नोलॉजी आ रही है या कौन सी टेक्नोलॉजी ऑब्सोलीट हो रही है। तो बिजनेस एनवायरनमेंट, राइट। अब अगर आप domestic business कर रहे हो तो आपके देश के ही ये फैक्टर आपके लिए काम करेंगे, लेकिन international business में आपको अपने देश के भी देखने हैं, दूसरे देशों का क्या कल्चर है, क्या लीगल मैटर है, सब देखना है, राइट। तो वही वही बोल रहा है। रिस्क, कंपनी का साइज छोटा है, स्केल ऑफ ऑपरेशन छोटा है तो रिस्क भी कम है। international business के अंदर स्केल बहुत बड़ा है, दूसरी कंट्री के अंदर इन्वेस्टमेंट है, बहुत पैसा लगा रखा है, तो स्केल क्या हो जाएगा, बड़ा। रिस्ट्रिक्शंस, वो कह रहा है कि domestic कंपनी में लिमिटेड है क्योंकि सिर्फ आपकी कंट्री में है ना ये, अगर आपकी कंट्री में भाई तो आप ही कंट्री के अंदर रिस्ट्रिक्शन होगी, बाहर का तो आपको कुछ मतलब ही नहीं है। लेकिन यहाँ पे आपको बहुत सारी रिस्ट्रिक्शन होनी पड़ेंगी। देखो कितना लोग एफडीआई को अपोज करते थे पहले कि भाई फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट नहीं होनी चाहिए, फॉरेन से कंपनी। आज तक एक कंपनी है स्टूडेंट, आपको मैं सिर्फ केस स्टडी दे रहा हूँ, पढ़ना वॉलमार्ट के बारे में। ये कंपनी ने अपना दम तोड़ दिया, बेचारी कंपनी पूरी शिद्दत से कोशिश करेगी कि कैसे भी करके इंडिया मार्केट में, इंडियन मार्केट में एंट्री मिल जाए, नहीं मिलने। इसी का सब्सटीट्यूट है स्टूडेंट, जो आप लोग सुन रहे हो ना कि जियो मार्ट आ रहा है, जियो मार्ट आ रहा है, तो Jio Mart is nothing but a substitute for Walmart. अब ये वॉलमार्ट है क्या? वॉलमार्ट एक यूएस की कंपनी है जो कंज्यूमर गुड्स के मामले में, मैं कहता हूं एक पिन से लेकर के, कहने की बात है, एक पिन से लेकर के हवाई जहाज तक सब कुछ बेचती है। आप बस जाओ, आपको सब मिल जाएगा। कोई कंपनी अगर इतने बल्क में काम करेगी स्टूडेंट, इस लेवल पे बल्क में अगर कोई भी कंपनी काम करती है, तो आप सोच रहे हो कि उसको कितना सस्ता बनेगा कोई भी सामान, मतलब उसकी मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट ऑलमोस्ट ना के बराबर हो जाएगी, क्योंकि इतनी बल्क परचेजेस आप करोगे, आप सीधा मैन्युफैक्चरर को बोलोगे कि भाई तू सबके लिए जो बनाता है तू बनाता रहे, लेकिन तू तो मेरे लिए अलग से प्रोडक्शन कर, राइट। तो लोगों को लगा कि अगर वॉलमार्ट इंडिया में आ गया तो ये तो जो थोड़ी बहुत बचा कुचा domestic business है उसको भी जीरो कर देगा, इसलिए नहीं आना चाहिए। तो जी हमारे अंबानी जी को लगा कि भाई काम धंधा तो बढ़िया है, क्यों उनकी जगह हम ही कर ले, तो इसलिए अब इंडिया में जो है वो जियो मार्ट बन रहा है। अब धीरे करके ये इतना ही बड़ा हो जाएगा जितना कि वॉलमार्ट है।
चलो, तो हम क्या समझ रहे हैं, हम यही समझ रहे हैं रिस्ट्रिक्शन कि वॉलमार्ट इंडिया में क्यों नहीं आ पाया, क्योंकि इंडियन गवर्नमेंट ने इतना अपोज किया, लोगों ने इतना अपोज किया कि वॉलमार्ट इंडिया में नहीं आना चाहिए। तो आपको रिस्ट्रिक्शंस भी फेस करने पड़ते हैं international business में बहुत सारे, क्योंकि आपको नहीं पता ना कि वहां के लोगों का उस बिजनेस को लेके क्या पॉइंट ऑफ व्यू है। एक्सचेंज रेट, अब domestic में आपको एक्सचेंज रेट का क्या फर्क पड़ता है, इंडियन करेंसी है, आप, मैं भी आपको इंडियन करेंसी में ही आपका रिटर्न दूंगा, आप भी मेरी फीस इंडियन करेंसी में दोगे। लेकिन international business से बहुत फर्क पड़ता है क्योंकि डॉलर का रेट अप या डाउन होगा तो दोनों में से किसी ना किसी एक पार्टी के तो रिस्क है अगर वो हेजिंग फंक्शन को यूज ना करें, जो कि हम आगे पढ़ेंगे। कंपटीशन लेवल, अगेन domestic में कंपटीशन लेवल कम है, आप लोकल पे है। इंटरनेशनल में कंपटीशन का लेवल ही बढ़ जाएगा क्योंकि आप पहले तो अपने देश में जो कंपटीशन कर रहे थे वो तो कर ही रहे थे, अब इंटरनेशनल लेवल पे जाएंगे तो और भी ब्रांड्स बैठे होंगे, आप अकेले थोड़ी ना आएंगे उस देश के अंदर, बहुत दुनिया के बहुत सारे देश उस देश में आके ट्रेड कर रहे हैं, तो आपको सबके साथ कंपटीशन करते हुए अपने प्रोडक्ट को बेचना है, राइट। कल्चर, तो यहाँ पे क्या यूनिफॉर्म कल्चर है, क्यों? क्योंकि domestic में तो आपको पता है ना कि आपके देश का क्या कल्चर है, आप उसी के अकॉर्डिंग ट्रेड करेंगे। लेकिन इंटरनेशनल के अंदर आपको ध्यान रखना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पे जो कल्चर है वो डिफरेंट है। अब अब आप कोई सोचो ना, कोई कोई कंपनी है जो यूएस से इंडिया में आ रही है, इंडिया ही इतना डाइवर्सिफाइड कल्चर का है, अब वो यूएस से इंडिया में आके सिर्फ दिल्ली में थोड़ा काम करेगी, वो तो अपना प्रोडक्ट यूपी में बेचने की कोशिश करेंगे, तमिलनाडु में बेचने की कोशिश करेंगे, केरला में बेचने की कोशिश करेंगे, मिजोरम में बेचने की कोशिश, तो सब जगह बेचने की कोशिश करेंगे। तो इसके लिए उनको अडेप्ट करना पड़ेगा हर एक रीजन के कल्चर को कि भाई उस रीजन में इस तरह के कपड़े ज्यादा बिकते हैं तो हम इस तरह के कपड़ों में डील करना वहां पे शुरू करें, तभी हम वहां के कस्टमर, वहां की मार्केट को टैप कर पाएंगे, राइट। कॉस्ट एडवांटेज, इन्हें कोई कॉस्ट एडवांटेज नहीं, क्यों? क्योंकि इनका स्केल बहुत छोटा है। आप में से बहुत से स्टूडेंट, अगेन अज्यूमिंग दैट कि आप लोग इकोनॉमिक्स भी पढ़ चुके हैं तो आपको इकोनॉमीज ऑफ स्केल पता होगा। वही जो मैंने अभी भी बोला कि जब आप कोई भी प्रोडक्शन बहुत मैसिव स्केल पे, बहुत बड़े स्केल पे अगर आप कोई भी प्रोडक्शन करते हैं, ठीक है, तो आपको इकोनॉमीज ऑफ स्केल का फायदा होता है। इकोनॉमीज ऑफ स्केल का मतलब होता है स्टूडेंट अपनी प्रोडक्शन को इतना इतना बड़े साइज पे करना जिसकी वजह से आपकी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बहुत कम रहे, तो that is known as economy of scale. And last में क्या है, इन्वेस्टमेंट, तो इट रिक्वायर्स लेस कैपिटल अपने देश में, जबकि इसमें क्या मिलेगी आपको, ह्यूज कैपिटल, ठीक है। यहाँ पे हम एक छोटे से एग्जाम्पल की बात की है, आइकिया, आपने सुना होगा फर्नीचर का ब्रांड है आइकिया, फर्नीचर काफी अच्छे बनाता है। तो वैसे तो आइकिया स्वीडन का एक ब्रांड है, ठीक है, लेकिन अब वो आइकिया की ही बात की जाए तो पता नहीं वो इंडिया में भी आ चुका, हैदराबाद में उनका शोरूम है, इंडिया में आ ही चुका है।
इंडिया के अलावा यूएस में, यूरोप के और बहुत सारे देशों में है। तो ये छोटे से एग्जाम्पल की बात की है, ये तो एक बुकिश एग्जाम्पल है। इसके अलावा मैंने आपको पता नहीं कितने प्रोडक्ट, टाटा मोटर्स है दुनिया के कितने देशों में, रॉयल इनफील्ड है दुनिया के कितने, अभी तक तो मैं आपको उन प्रोडक्ट्स के बारे में बता रहा था जो कि कहाँ के थे, फॉरेन के थे, इंडिया में थे। इंडिया के तो सुन लो, टाटा मोटर्स अपनी गाड़ियां पता नहीं दुनिया के कितने देशों में बेच रहा है। टाटा स्टील, पूरा बुर्ज खलीफा को बनाने के लिए टाटा स्टील ने स्टील दिया है। वोल्टास के एसी, पूरे की पूरी बुर्ज खलीफा के अंदर जो एसी की फिटिंग है जो भी, वो पूरी टाटा कंपनी की है। तो टाटा कंपनी कोई छोटी कंपनी थोड़ी ना है। सिमिलरली अगर मैं टाटा के अलावा बात करूं विप्रो की, तो विप्रो इतनी बड़ी कंपनी है, कहाँ कहाँ सॉफ्टवेयर बेच रही है अपने, राइट। सिमिलरली मैं बात करूं अंबानी जी, तो अंबानी जी के जो प्रोडक्ट है पता नहीं दुनिया के कौन कौन से देशों में कहाँ कहाँ जा रहे हैं। अडानी के ग्रीन फील्ड, ऑयल फील्ड कौन कौन से देशों में है। तो कहने का मतलब यही है स्टूडेंट की जो international business होता है वो एक देश की बाउंड्रीज को क्रॉस करके दुनिया के बहुत बड़े-बड़े और बहुत सारे देशों में जाता है, राइट। तो ये जो एग्जाम्पल आपके सामने लिखा है ये जस्ट एक एग्जाम्पल है कि एक रियलिस्टिक एग्जाम्पल लिया गया है आइकिया कंपनी के बारे में कि किस तरीके से वो कंपनी की जो प्रेजेंस है, देखो यहाँ पे लिखा हुआ है कि उस कंपनी की प्रेजेंस कितनी, 49 कंट्रीज में उसकी प्रेजेंस है, 400 स्टोर्स के साथ। आप समझ रहे हो, मैकडोनल्ड्स, KFC, डोमिनोज, पिज्जा हट, क्या है ये मल्टीनेशनल कंपनीज, क्या है ये international business का एग्जाम्पल है। सोनी, सोनी तो आप में से सारे स्टूडेंट जानते होंगे, इंटरनेशनल ब्रांड है, राइट। तो दैट इज द आइडिया। तो स्टूडेंट ये हमारे पास बात हो गई कि international business क्या है, ग्लोबलाइजेशन क्या था, ग्लोबलाइजेशन का मीनिंग क्या था, एफडीआई क्या है, एफआईआई क्या होता है, ठीक है, ग्लोबलाइजेशन के फायदे क्या हैं, ग्लोबलाइजेशन के नुकसान क्या हैं, ये सारी चीजें हमने पढ़ ली आज की अपनी क्लास के अंदर, ठीक है। तो नेक्स्ट क्लास में, नेक्स्ट लेक्चर में मैं आपसे बात करूंगा डिफरेंट एस्पेक्ट्स जो है हमारे international business के बारे में, राइट। तो हमारे दो पार्ट हो चुके हैं, आप लोग आगे के पार्ट देखने से पहले कोशिश किया करो पहले के पूरे पार्ट देख लो, तो एक पूरी चेन बनी रहेगी, तो आपको समझना, कॉन्सेप्ट को रिलेट करना थोड़ा ज्यादा आसान होगा, राइट। चलो students, so keep that till here today, बाकी रेस्ट जो भी टॉपिक्स हमारे पास that will continue in the next lecture. Okay, bye students, take care.